हेलो बच्चों, तो एक बार फिर से आपका स्वागत है। आज हम फिर से किसी एक स्कूल के प्री बोर्ड के क्वेश्चन पेपर का एनालिसिस करेंगे और स्कूल का नाम आपको पता है, यहाँ दिया हुआ है, इसको आप अच्छे से देख लें। बाकी सारा इंस्ट्रक्शन आपको बहुत अच्छे से मालूम है, हमको बताने की ज़रूरत नहीं है। दिया हुआ एक बार फिर भी पढ़ना चाहो तो आप लोग पढ़ सकते हो। बढ़ते हैं हमारे सेक्शन ए की तरफ, जिसमें कहा गया है attempt all question from this section, और ये आपसे कहा गया है कि क्वेश्चन को कॉपी नहीं करना है, ठीक है। नेक्स्ट देखो यहाँ पे question number one, question number one में आपसे कहा गया है पॉइंट पी जिसका कोऑर्डिनेट दे रखा है is reflected in the origin. आपको पता है जब पॉइंट को ओरिजिन में रिफ्लेक्ट करेंगे तो एक्स और वाई दोनों चेंज होगा। To form image P dash, the coordinate of P dash are, ठीक है। यहाँ माइनस थ्री दिया हुआ, ये चेंज होकर थ्री हो जाएगा, फोर फोर चेंज होकर माइनस फोर हो जाएगा, यानी कि इसका आंसर तो ए हो जाएगा। ये तो ऑलरेडी भी बना सकते थे। सेकंड नंबर का क्वेश्चन देखो, कहा गया एक square piece of the chart paper, भाई चार्ट पेपर स्क्वायर के शेप का है, इसको एक साइड से क्या किया गया, ऐसे रोल कर लिया गया है। जब ऐसे रोल करेंगे विदाउट ओवरलैपिंग, तो कहने का मतलब ये जो लेंथ होगी ये इसकी क्या बन जाएगी, इस तरीके से सरकमफ्रेंस बन जाएगी और इसकी ये हाइट बन जाएगी। अब आपसे कहा गया है इसका निकालना है कर्व सरफेस एरिया, सो बहुत आसान है, आप निकाल सकते हो, निकाल लीजिएगा। हम बता दे रहे हैं C S A curve surface area, इसमें कर्व सरफेस एरिया हो जाएगा सेवन और इसकी हाइट भी सेवन हो जाएगी। तो कर्व सरफेस एरिया से आपको रेडियस मिल जाएगा, और अदरवाइज आप नहीं भी रेडियस निकालोगे तो इसका जो कर्व सरफेस बोलते हैं, सॉरी, ये जो चारों तरफ का, मतलब इसको जब रोल किया जाएगा तो ये जो चारों तरफ का जिसको हम बोल रहे हैं ऊपर वाला, ये वाला ना सर्कल के एरिया से आपको मिल जाएगा रेडियस, और इसका हाइट आपको सेवन दे रखा है। अदरवाइज नहीं भी वहाँ से निकालोगे तो आप सीधा निकाल लोगे। सिलेंडर के कर्व सरफेस एरिया का फॉर्मूला होता है टू पाई आर एच, क्या होता है टू पाई आर एच, और ये टू पाई आर यही तो सरकमफ्रेंस था, यानी कि सरकमफ्रेंस का वैल्यू कितना होगा सेवन, ठीक है, और इसकी हाइट कितनी है सेवन, सेवन इंटू सेवन कितना हो जाएगा, seven into seven forty nine हो जाएगा, ठीक है। देखो इसका ऑप्शन में यहाँ पे दे रखा है, ये फोर्टी नाइन दे रखा है। सॉल्व कीजिएगा, निकाल लीजिएगा, कैलकुलेशन ऊपर नीचे देखिएगा, हल्का फुल्का कहीं गलत हो सकता है, ठीक है, तो उसको करेक्ट कर लीजिएगा। अपनी कैलकुलेशन की बात कर रहे हैं, आपकी नहीं। नेक्स्ट देखो, कहा गया find the coordinate of centroid. Centroid के कोऑर्डिनेट का फॉर्मूला आपको पता है क्या होता है, X one plus X two plus X three by three, Y one plus Y two plus Y three by three, और यहाँ पे एक पॉइंट, दो पॉइंट और तीन पॉइंट दे रखा है, यानी कि X one Y one, sorry X one Y one, X two Y two, X three Y three आपको यहाँ से क्या होगा मिल जाएगा, ठीक है। ये क्वेश्चन मेरा मेन <coughs> मकसद ये है ताकि आप क्वेश्चन को देखो और कनेक्ट कर पाओ कि ऐसे क्वेश्चन आपने किए हैं कि नहीं किए हैं। Four number, a circle has a centre O, कोई सर्कल है, सेंटर ओ है, डायमीटर उसका दे रखा है, C is a point on the circumference of the circle, if the angle C A O is forty degree, find the angle C O B. बहुत आसान है, इसको अगर बनाना चाहते हो तो ये सर्कल है, इसका सेंटर ओ है, आपसे कहा गया है एंड डायमीटर ए बी, ये इसकी डायमीटर दे रखी है, ठीक है, यहाँ पे था, ये इसकी डायमीटर दे रखी है। C is a point on the circumference, ये सी है, ये ओ है, ये सी है, ये आपका हो गया ए और ये आपका हो गया बी, ठीक है। बोला गया C A O, C A O, it means ये वाला एंगल, ये वाला एंगल, ये वाला एंगल चालीस है, अरे ये चालीस है तो ये चालीस होगा, सेंटर वाला निकल के आपको निकालना था सी ओ बी, सी ओ बी ये वाला निकालना है, तो आसान है, ये वाला एंगल आप नहीं निकाल लोगे, बहुत आसान है, ठीक है। चालीस चालीस वो एटी आना चाहिए इसका आंसर, ठीक है, निकाल लीजिएगा। नेक्स्ट देखिए, अब फिफ्थ नंबर का हमारे पास में क्वेश्चन यहाँ पे दे रखा है। अच्छा ये स्कूल में बना हुआ क्वेश्चन है तो बहुत अच्छे से प्रिंट भी नहीं हुआ है और बहुत अच्छे से टाइप भी नहीं हुआ है, फिर भी मैनेज कर लीजिए। फिफ्थ नंबर में कहा गया find the value of one plus tan square. अब टेन स्क्वायर एक्स नॉट है ये, ठीक है, into cos square x naught है। हम आपको बताते हैं, देखो वन प्लस टेन स्क्वायर क्या होता है, sec square minus tan square equal to one होता है, तो वन ये सेक स्क्वायर आ जाएगा, इस पूरे का formula sec square into cos square. अब सेक कॉस एक दूसरे का उल्टा होता है, इसका आंसर आएगा वन, ठीक है। क्वेश्चन लेकिन ठीक ठाक है। Find the slope of a line making equal positive intercept. अच्छा इक्वल पॉजिटिव इंटरसेप्ट उस केस में आपको पता है ना, of five unit on the both axis. भाई दोनों तरफ से फाइव यूनिट लिया गया और इक्वल पॉजिटिव लिया गया है इस केस में, मतलब ये ऐसा है तो पॉजिटिव एक्सिस की तरफ से क्या लिया गया, फाइव लिया गया। इसको आप सॉल्व कीजिएगा और इसका आंसर निकाल लीजिएगा, नहीं बनेगा तो इसको फिर बताया जाएगा किसी एक टेस्ट में। आगे देखिए नेक्स्ट कहा गया है the histogram is a graphical representation, ठीक है, in which the tallest bar can be. अच्छा आपको पता है ना लंबी बिल्डिंग क्या बताती है आपको, एवरेज तो बता नहीं सकती है, मीन और एवरेज एक ही चीज़ हो गई, मीडियन बता नहीं सकती, क्या बताती है, मोड बताती है, मालूम है सबको, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, a solid cone and the solid cylinder have the same radius, दोनों का रेडियस सेम है, and the same height, height भी सेम है। If the volume of the cone, cone का वॉल्यूम कितना है, थर्टी है, find the volume of cylinder, ठीक है, सिलेंडर की वॉल्यूम आपको निकालनी कितनी हो जाएगी, तीन गुना होता है लगभग, ठीक है, आ, मतलब आ, हो सिलेंडर का वॉल्यूम का फॉर्मूला क्या होता है, पाई आर स्क्वायर एच। भाई होता क्या है, पाई आर स्क्वायर एच होता है, कोन का क्या होता है वॉल्यूम वन थर्ड होता है, तो पाई आर स्क्वायर एच मतलब इसका ये थ्री टाइम्स कम होता है, मतलब सिलेंडर थ्री टाइम्स ज़्यादा हो जाएगा, यानी कि नाइन्टी हो जाएगा। रख के आप सॉल्व करके निकाल लेना, कोई दिक्कत नहीं है। नाइन नंबर में देखिए फाइंड द मीडियन। अब इसका आपको मीडियन निकालना है, इसका मीडियन आपको निकालना आता है, सबको अरेंज करना है असेंडिंग और डिसेंडिंग में, देन आप इसका क्या करोगे, मीडियन निकालोगे। कहा गया है the probability of winning a game, किसी गेम को जीतने की प्रोबेबिलिटी इतनी है तो लूज करने की प्रोबेबिलिटी कितनी होगी, सोचिए। जीतना प्लस हारना इक्वल टू वन होता है, तो इसको वन से क्या करना, माइनस कर लेना। भाई इतना चांस है जीतने का, कितना हारने का चांस होगा, वन से माइनस कर लेना, यानी कि आंसर आ जाएगा जीरो पॉइंट टू फाइव, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, अभी सेक्शन में आपको पता है अटैम्प्ट करना है, कोई तीन क्वेश्चन तीन से ज़्यादा दिया हुआ है तो अटैम्प्ट कीजिए। चलिए देखिए धीरे धीरे, कहा गया find the ratio which the line joining A B divided by the Y axis. Very important question है, कई बार प्रैक्टिस कराया है। जब वाई एक्सिस पे होगा पॉइंट तो क्या हो जाएगा, एक्स का वैल्यू जीरो और वाई का वैल्यू होगा यानी कि जीरो और वाई, यानी कि ये लाइन है, ठीक है, यहाँ पे हो जाएगा जीरो, ठीक है, और यहाँ पे क्या हो जाएगा वाई, और ये पॉइंट आपका है ए, ये पॉइंट आपका है बी। सॉल्व कीजिएगा, रेशियो निकालना है, समटाइम्स पॉइंट भी निकालने के लिए कहा जाता है। नेक्स्ट देखिए question, a pair of the coin are tossed simultaneously, एक साथ दो कॉइन को टॉस्ट किया गया। Find the probability of getting at least one head, ये भी कितनी बार, कितनी बार आपको बताया गया कि कम से कम एक हेड होना चाहिए, ठीक है, कई बार बताया गया। प्रोबेबिलिटी के क्वेश्चंस को आप देखो, कई एक बार बताया गया है, ठीक है। नेक्स्ट देखिए कहा गया the angle of elevation made by observer from the level ground to the top of the tower is 60 degree, find the distance of the observer from the base of tower होगा यहाँ। If the height of the tower is इतना, आंसर टू नियरेस्ट इंटीजर निकाल लीजिएगा, निकल जाएगा, आसान है, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। इसका करना क्या पता है, डायग्राम आपको जरूर बनाना है, ये याद रखिए, इस क्वेश्चन में डायग्राम जरूर बनाना है, साथ में स्टेटमेंट भी आपको बनाना है, ठीक। ये देखिए 4 नंबर का क्वेश्चन, हाँ देखने से लग रहा है हार्ड है, पर देख लिया जाए एक बार, आसान है कि हार्ड है। आपसे कहा गया ए सी डी दिया हुआ 40 डिग्री, ये वाला एंगल है 40 degree, find the angle A B D, A B D वो एंगल आपको निकालना है, okay. If O is centre, अच्छा सेंटर यहाँ दे नहीं रखा है, find the angle O A B, अब यहाँ पे सेंटर मान लेते हैं, तो ये टेंजेंट है, इसको इससे और इसको इससे मिला दें, ये एंगल आपको पता है, ये एंगल आपको मालूम चल जाएगा भाई, ये दोनों सप्लीमेंट्री होता है, ये पता चल गया। अब ये सेंटर पे बन रहा है, उस कोड से ये कहाँ सरकमफ्रेंस में, यानी कि आधा हो जाएगा। इसका आंसर निकल के आएगा पता है कितना, 140, 140 का आधा होता है 70, इसका आंसर आपका 70 निकल के आएगा। सेंटर ए ओ डी वाला आ जाएगा 140, सॉल्व कर लीजिएगा आप अपने हिसाब से, आ जाएगा, आसान है। नेक्स्ट देखो कहा गया है, एक नंबर, एक minute, given A B C D is a cyclic quadrilateral in the semi circle, semi circle में बना है with the diameter A B and centre O, if the angle इतना, ये भी आप निकाल लोगे, डायग्राम रिक्वायर्ड है, ठीक है, ये भी बना लीजिएगा, बन जाएगा। नेक्स्ट 2 नंबर, ये क्वेश्चन तो कई एक बार प्रैक्टिस कराए हैं, ये भी हमको बताने की जरूरत नहीं है, ये तो यहीं पे आप कॉस स्क्वायर को चेंज कर लोगे 1 माइनस साइन स्क्वायर में, फिर A minus B A plus B में, 1 प्लस साइन ए ऊपर का, 1 प्लस साइन ए नीचे का कट जाएगा, ऊपर बच जाएगा 1 माइनस साइन ए। सॉल्व करके निकाल लेना प्यारे बच्चों, कितना तो आसान आसान क्वेश्चन है, केवल देखते जाओ। एक cone of radius 10 centimetre and height 30 centimetre is curve out, यानी कि इसको बाहर किया गया या drilled out from the solid wooden cylinder. आप समझ गए सवाल, आप लोग निकाल के बना सकते हो, बहुत आसान है भैया। ये सिलेंडर है, हाँ, इससे इस कोन को क्या किया गया, काट के बाहर निकाला गया इस कोन को, ठीक है, क्या दिक्कत है, निकाल लीजिएगा। आपसे कहा क्या गया, कहा गया find the volume of volume. अरे सिलेंडर के वॉल्यूम में हम ये वाला वॉल्यूम क्या कर लेंगे, माइनस कर लेंगे, ये तो आपको पता है ना, सिलेंडर के वॉल्यूम में वो वॉल्यूम माइनस कर लीजिएगा। यही कर्व सरफेस एरिया अगर कहा जाता या सरफेस एरिया कहा जाता या टोटल सरफेस एरिया कहा जाता, तो जो जो टच कर सकते हो आपको उसको क्या करना है, ऐड कर लेना, ओके ठीक है। ये देखो वेट दिया हुआ है और आपसे कहा गया है इसमें मीडियन निकालना है, ठीक है। तो मीडियन निकालने के लिए सबसे पहले तो ये देख लो मेरे प्यारे बच्चों कि आपको बनाना क्या होगा, कॉम्प्लिकेटेड फ्रिक्वेंसी बनाना होगा। अच्छा, साथ में आपको क्या करना होगा, उसका कॉम्प्लिकेटेड फ्रिक्वेंसी कर्व बनाना होगा। लेकिन एक चीज़ हम ये बता रहे हैं कि ये वाला पता है क्या है, ये वाला कंटिन्यूअस डाटा नहीं है, इसको कंटिन्यूअस डाटा में चेंज करो पहले, उसके बाद काम करोगे आप लोग। कंटिन्यूअस डाटा चेंज करना आता है, ठीक है, कर लीजिएगा। नेक्स्ट देखो, find the equation of the line, ठीक है, निकाल लोगे दो पॉइंट की इक्वेशन का फॉर्मूला क्या होता है। फाइंड द मीन, ये तो बहुत आसान है, ठीक है, ये वाला आपका हो गया क्लास इंटरवल, ये वाला आपका हो गया फ्रीक्वेंसी, क्लास इंटरवल से आप क्लास मार्क निकाल लोगे, उसके बाद सॉल्व करके निकाल लोगे, ये भी बहुत आसान है। नेक्स्ट देखो, a solid metal cylinder of the radius इतना, हाइट इतना, is melted and recast into the cones इतना, find the number of cones, so simple. Graph paper का इस्तेमाल कीजिएगा, ये रिफ्लेक्शन का क्वेश्चन है, ठीक है, इसको सॉल्व कीजिएगा, निकल निकल जाएगा। लास्ट में आपसे कहा भी गया है name the type of the figure, जो फिगर बनेगा वहाँ पे फॉर्म होगा ग्राफ पे, उस फिगर का नाम बताना है, ठीक है, तो बना लीजिएगा। बाकी ये सारा टर्म्स एंड कंडीशंस यहाँ पे आपको दे रखा है, तो जो सारा टर्म्स कंडीशंस दे रखा है वो तो खैर आपको समझ में आ ही रहा है। नेक्स्ट देखिए question number fifth, question number fifth में कहा गया है given angle B E D, देख लो बी ई डी ये वाला, बी ई डी ये वाला एंगल, ठीक है, बी ए सी दिया हुआ थर्टी फाइव, बी ए सी ये वाला एंगल आपको दे रखा है thirty five, find the angle E F C, E F C ये वाला आपको एंगल निकालना है, इसको एक बार मिटाया जाए, ठीक, दोबारा देखिए, कहा गया B D E, B D E गलत बता दिया ना, बी डी ई ये वाला था सिक्सटी फाइव, बी डी ई ये सिक्सटी फाइव है ये वाला, okay, B A C thirty five दिया हुआ, बी ए सी ये दिया हुआ थर्टी फाइव, क्लियर, ये थर्टी फाइव दिया हुआ। आइए बात करते हैं, आसान है। देखो D E C B cyclic quadrilateral है, इस साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल का ये एक्सटर्नल एंगल है, इस पॉइंट पे बन रहा है, इसका जस्ट अपोजिट के बराबर होगा, मतलब ये सिक्सटी फाइव है तो ये एंगल सिक्सटी फाइव हो गया, क्लियर हो, कोई दिक्कत नहीं है। नेक्स्ट ध्यान से सुनिए ये चीज़, आपसे कहा गया है ई एफ सी निकालना है, ई एफ सी ये वाला निकालना है, कौन सा निकालना है, आ, ये एंगल आपको निकाल के देना है, ठीक। अच्छा ये एंगल कैसे निकलेगा, देखो इस ये वाला एंगल अगर आपको पता चल जाए, ये वाला एंगल, तो ये इस ट्रायंगल का, इस वाले ट्रायंगल, इस वाले ट्रायंगल का ये वाला क्या होगा, एक्सटर्नल एंगल होगा, बन जाएगा। अच्छा इस एंगल को आप एक्स बना लो थोड़ी देर के लिए, यानी कि इस एंगल का वैल्यू ये प्लस इसके बराबर होगा और ये एंगल इस ट्रायंगल से आपको मिल जाएगा। तीनों एंगल का सम कितना होता है, वन एटी होता है। मेरे ख्याल से समझ गए होगे, क्लियर है, ट्राई मारिएगा बन जाएगा। ये वाला भी आइडेंटिटी आप प्रूफ कर लोगे। यहाँ पे क्या करना, मल्टीप्लाई कर लेना ऊपर नीचे, किससे मल्टीप्लाई करना है, तो वन माइनस कॉस ए से, क्योंकि जो ऊपर है वही टर्म यहाँ पे क्या हो रहा है, निकल के आ रहा है। हम थोड़ा फास्ट फॉरवर्ड चल रहे हैं। नेक्स्ट देखो गिवन ए बी सी दिया हो, find the equation of the median through C, ये भी कई एक बार बताया गया है। ये ट्रायंगल है ए, ये है आपका बी, ये है आपका सी, यहाँ से मीडियन डालेंगे, उस मीडियन का इक्वेशन निकालना, मीडियन यानी कि मिड पॉइंट, तो ये कोऑर्डिनेट आपको मिल जाएगा ए बी का, ठीक है। फिर इस दोनों का क्या करना है, इक्वेशन निकाल लेना। नेक्स्ट देखो भर भर के यहाँ पे स्टेटिस्टिक्स से क्वेश्चन दिया हुआ है, आपसे कहा गया है इस पूरे का ये भी कंटिन्यूस डाटा नहीं, और इस पूरे का आपको क्या बनाना है, प्लॉट हिस्टोग्राम बनाना है, उसके बाद मोड निकाल लेना है, निकाल लीजिएगा, आसान है, ठीक है। नेक्स्ट देखो कंटिन्यूस डाटा में कन्वर्ट करके बोला गया a spinner is mark with the twenty section, ठीक है, number one to twenty on a free spin and after the coming to rest find the probability of obtaining a prime number. एक से बीस तक कितना प्राइम नंबर होता है, बिटवीन नहीं कहा गया, नंबर वन टू ट्वेंटी कहा गया, ठीक है, बिटवीन नहीं कहा गया कहीं भी। और आप मल्टीपल ऑफ थ्री, थ्री का कितना मल्टीपल होता है, ठीक है, एक से बीस तक में टोटल अब, जो आपका ऑब्जर्वेशन होगा वो ट्वेंटी होगा, या जिसको फेवरेबल कंडीशन बोलते हैं, ठीक है, मतलब टोटल, टोटल की बात कर रहे हैं। और प्राइम नंबर कितना कितना हो जाएगा, तो अरे ये सारे सवाल कराए हुए हैं, आप केवल देख लोगे फटाफट, कोई दिक्कत नहीं है। फिर second number A B C D rhombus दिया हुआ, find the coordinate of vertices D, ठीक है, याद होगा ये सवाल हम पैरेललोग्राम में कराए हुए थे, कितनी ही बार कराए हैं। ए दिया, बी दिया, सी दिया, डी निकालना है। तो आपको पता है ये इसका जो डायगोनल होगा ये क्या करेगा, बाइसेक्ट करेगा किसी एक पॉइंट पे, वहाँ से सॉल्व करके आप निकाल लोगे। हाइट एंड डिस्टेंस का ये सवाल देखो, ये भी बहुत आसान है। From a point A on level ground, the angle of the elevation of the top of the tower CD is observed 30 degree. On moving 60 meter toward, उसके बेस की तरफ 60 मीटर आएंगे तो एंगल चेंज होकर 60 डिग्री हो जाएगा। अब ये फिगर आपका कुछ ऐसा बनेगा, ठीक है, यहाँ 30 डिग्री और यहाँ पे क्या होगा 60 डिग्री। भाई ये 30 डिग्री, ये हो गया 60 डिग्री, सॉल्व करना, ये 20 मीटर दिया हुआ है, ये एक्स मान लेना, इसको एच मान लेना, जो निकालना है निकल जाएगा। इसमें कहा गया जो मिसिंग है वो निकालना है, भैया ये है मिसिंग, ये एक्स है, ये एफ है और यहाँ पे एफ एक्स निकाल लो, और ये वाला फॉर्मूला लगेगा एफ एक्स बाई एफ वाला, ठीक है। नेक्स्ट देखो, नेक्स्ट है नहीं, ख़त्म। तो देख सकते हो सवाल कितना आसान था, इसमें शायद एक दो क्वेश्चन ही ऐसा होगा जो आप नहीं कर सकते हो, बाकी सारे के सारे क्वेश्चंस ऐसे हैं। और जिस बच्चे ने ये वाला क्वेश्चन भेजा है मुझे, डेफिनेटली उनका प्री बोर्ड बहुत अच्छा जाना चाहिए था। ये लीलावती पोदार हाई स्कूल का है, ठीक है, प्रीलिमिनरी पेपर सेमेस्टर टू का है, और फोर्टी पॉइंट्स है, फोर्टी पॉइंट्स का मतलब भैया फोर्टी मार्क्स हैं, ठीक है। और मैथमेटिक्स का पेपर, बाकी सब तो इंस्ट्रक्शन आपको मालूम है, ठीक है बच्चों। All the best, have a good day. और ऐसे ही फिर किसी और एक पेपर को एनालिसिस किया जाएगा। हाँ, मेरे एनालिसिस करने के बाद आपका काम होगा कि इन क्वेश्चंस को ज़रूर बना लेना। All the best, have a good day.